कांग्रेस को इसलिए हारा है कि इसलिए एक बात है, कांग्रेस हमेशा डिस्कनेक्ट रहते हैं।
कॉन्फिडेंस में थी वो।
कांग्रेस का कोई भारत का राजनीति को सोचने का या आगे बढ़ने का अभी कोई उनका समझने वाला व्यक्ति नहीं है। जहां जहां थोड़ा हमारा सरकार थोड़ा स्पेस आ जाता है, वो स्पेस कोई भी अपोजिशन को मिलते हैं, लेकिन लोग कांग्रेस को वोट देता है ऐसे नहीं देते हैं। कभी-कभी हमारा ऊपर नाराज होते हैं तो हमारा खिलाफ वोट देते हैं, लेकिन मैं किसी को मैं आज तक बात करके मेरा ये नहीं लगता है कि लोग कांग्रेस को कहीं भी पॉजिटिव वोट देते हैं। एक थोड़ा बहुत एक वर्ग होता है कांग्रेस को वोट देने वाला, बट खास करके वो नहीं रहा। अभी कहाँ कांग्रेस है।
आप कांग्रेस पार्टी को इस तरह से खारिज कर रहे हैं, लेकिन लालू प्रसाद यादव बार बार राहुल गांधी का नाम लेते हैं, बाकी के भी INDI alliance के जितने भी लोग हैं, अगर BJP के सामने INDI alliance का एक उम्मीदवार खड़ा होता है देश भर में तो फिर तो आप लोगों के लिए मुश्किल हो जाएगी ना।
न, ये इंडिया न, न, ये INDI alliance क्या चीज है? इंडिया से तो इंडिया खत्म हो गया, फिर अलायंस होने से क्या? इंडिया का लास्ट ए वर्ड ही तो अलायंस है, तो फिर INDI alliance बोलने से तो इंडिया का पीछे डबल ए लग जाएगा।
हम्म। तो मतलब आप ये कह रहे हैं कि INDI alliance बोलूं मैं?
नहीं, आप देखिए, आपका हाथ में इतना बड़ा यूपी अलायंस था, फिर आप INDI alliance क्यों बना?
हम्म।
इसका ऊपर भी तो एक इंक्वायरी होना, होना चाहिए ना। अभी गृह मंत्री जी ने ब-, बताया संसद में, आपका पास इतना बढ़िया नाम था, जो नाम का दम पर आपने देश को दो दो बार प्रधानमंत्री दिया, फिर आपने अलायंस का नाम क्यों आपने छोड़ दिया?
हम्म।
मतलब आपको ड्रेस चेंज करके पब्लिक का पास आपको जाना है हर बार।
जी।
लेकिन इंडिया तो अभी क्या 1947 का इंडिया है क्या, 1952 का इंडिया है क्या? वो तो नहीं है, लोग तो समझते हैं। ये कोई अलायंस अलायंस नहीं है, ऐसा ही है।
आपको लग रहा है कि अगर एक साथ आ भी जाएं तो भी BJP का कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे ये लोग?
देखिए, वो बात नहीं है। आपका पास इशू क्या है? आपका पास इशू है कि मोदी को हटाओ, लेकिन मोदी को क्यों हटाना चाहिए?
हम्म।